Hello dear students, daily life में कई बार हमें प्रिडिक्शन या अनुमान लगाने की ज़रूरत होती है। मान लीजिए यदि मुझे जयपुर से दिल्ली की ओर जाना है तो मुझे कितना डिस्टेंस कवर करना होगा, मुझे कितने पेट्रोल की रिक्वायरमेंट होगी। या फिर मैं कहूँ कि किसी सिटी की पॉपुलेशन थर्टी थाउजेंड है तो वहाँ पर कितने व्हीकल्स की बिक्री होगी। यदि इन सभी का बेस्ट प्रिडिक्शन किया जाए तो कोई भी बिजनेस में या किसी भी डेली रूटीन के डिसीजन में आपको कोई तकलीफ नहीं होने वाली है। जी हाँ स्टूडेंट्स, बिजनेस स्टैटिस्टिक्स में भी एक ऐसी तकनीक है, एक ऐसा टूल है जिसे हम REGRESSION ANALYSIS कहते हैं, जिसकी हेल्प से हम किसी भी डिसीजन में बेस्ट एस्टिमेशन कर सकते हैं। तो चलते हैं हमारे इस REGRESSION ANALYSIS के डिफरेंट मेथड्स की तरफ। तो स्वागत है आपका डॉक्टर विनीता अरोड़ा की क्लास में, और आज हमारी इस क्लास में जो टॉपिक हम लेने वाले हैं वो है REGRESSION METHODS। तो स्टूडेंट्स, REGRESSION METHODS की यदि हम बात करें तो यहाँ पर REGRESSION METHODS के लिए मैंने आपको बताया है कि दो तरह से हम REGRESSION ANALYSIS के संबंध में जो REGRESSION LINES कैलकुलेट करते हैं, उन REGRESSION LINES को कैलकुलेट करने का, उन रिग्रेशन इक्वेशंस को कैलकुलेट करने के दो मेथड्स हैं। इन सभी के बारे में मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि हमारे REGRESSION ANALYSIS के बेसिक कंसेप्ट से रिलेटेड हमने अपने पिछले VIDEO को आप जरूर से देखें, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है। नाउ अब रिग्रेशन इक्वेशंस यानी रिग्रेशन के, अ, कैलकुलेशंस के लिए, बेस्ट एस्टिमेशन के लिए हम यहाँ पर दो मेथड्स आपको बता रहे हैं, REGRESSION EQUATION METHOD और REGRESSION COEFFICIENT METHOD। REGRESSION EQUATION METHOD की बात करें यानी प्रतिगमन समीकरण विधि को भी मैंने अपने पिछले VIDEO में बहुत अच्छे से समझाया है, जिसे आप आई बटन पर क्लिक करके भी देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक मिल जाएगा। आई रिमाइंड यू स्टूडेंट्स, यदि आज हम REGRESSION COEFFICIENT METHOD को पढ़ रहे हैं तो उससे पहले आपको REGRESSION EQUATION METHOD को समझना बहुत जरूरी होगा। तो मेरे VIDEO को ध्यान से देखिए, समझिए। बहुत ही सिंपल कंसेप्ट में मैं आज आपको REGRESSION METHODS का यानी रिग्रेशन की इक्वेशंस कैलकुलेट करने का, REGRESSION ANALYSIS के बेस्ट एस्टिमेशन का यहाँ पर सिंपल कंसेप्ट से रिग्रेशन का सेकंड मेथड मैं आज आपको इस VIDEO में समझाने वाली हूँ, जो कि है प्रतिगमन गुणांक विधि या REGRESSION EQUATION METHOD। तो चलते हैं स्टूडेंट्स, सबसे पहले REGRESSION COEFFICIENT METHOD की बात करें, यानी इस मेथड में किया क्या जाता है। एक्चुअली हम फाइनल रिग्रेशन इक्वेशन को कैलकुलेट करते हैं रिग्रेशन कोफिशिएंट्स की सहायता से। अब रिग्रेशन कोफिशिएंट्स होते क्या हैं, जिन्हें हम हिंदी में कहते हैं प्रतिगमन गुणांक। ये प्रतिगमन गुणांक क्या होते हैं, इसके बारे में हम थोड़ा सा बात करना चाहेंगे। तो रिग्रेशन कोफिशिएंट्स क्या है?
देखिए, बहुत सिंपल सी चीज़, बहुत सिंपल से कंसेप्ट में मैं आपको बता दे रही हूँ कि REGRESSION COEFFICIENT या प्रतिगमन गुणांक इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल के बीच में एक रिलेशनशिप क्रिएट करते हैं। जी हाँ स्टूडेंट्स, स्वतंत्र चर और आश्रित चर के बीच में एक संबंध को बताते हैं, ये होते हैं REGRESSION COEFFICIENT। लेकिन ये क्या करते हैं, देखिएगा, REGRESSION COEFFICIENTS में ये हमें बताते हैं कि यदि इंडिपेंडेंट वेरिएबल में यानी स्वतंत्र चर में एक यूनिट का परिवर्तन होता है तो आश्रित चर में कितना परिवर्तन होने वाला है। For the English medium students, it tells about the change in the value of dependent variable. आश्रित चर यानी डिपेंडेंट वेरिएबल की वैल्यू में कितना चेंज होगा when independent variable changes by one unit, जब स्वतंत्र चर एक यूनिट से चेंज होता है, यानी स्वतंत्र चर में यदि कोई परिवर्तन आता है तो आश्रित चर में कितना परिवर्तन आएगा, ये बताते हैं REGRESSION COEFFICIENT या प्रतिगमन गुणांक। जी हाँ स्टूडेंट, आपको कुछ याद आ रहा होगा यदि आपने मेरे पिछला VIDEO जो कि REGRESSION EQUATION METHODS पर है, यदि आपने इसे अच्छे से देखा है, अच्छे से समझा है, तो कुछ याद आ रहा होगा कि यदि मैं बात करती हूँ स्वतंत्र चर यानी इंडिपेंडेंट वेरिएबल में होने वाले चेंजेस से डिपेंडेंट वेरिएबल में कितना चेंज हुआ है ये ज्ञात करने के लिए, तो मुझे बी रिकॉल होना चाहिए। बी क्या है? It is the slope of regression line. Now इस REGRESSION लाइन के स्लोप को और अच्छे से समझते हैं, इस कंसेप्ट को और ज़्यादा डिस्क्लोज करते हैं। चलते हैं आगे। Now guys, what is B? ये जो बी की बात अभी मैंने आपसे की है, ये बी होता क्या है, देखिए इसे और अच्छे से एक्सप्लेन करके मैं आपको बताती हूँ कि यहाँ पर एक्चुअल में बी क्या है। मैं जनरली आप सभी को कहती हूँ कि अपनी स्टडी को कंसेप्चुअली क्लियर रखिए, हर एक पॉइंट आपको क्लियर होना चाहिए। Not only numerical question but theoretical को जब आप अच्छे से क्लियर करेंगे तो आगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। यही चीज़ मैं अपने वीडियोस में हमेशा कंसंट्रेट करती हूँ। तो सबसे पहले आप बात कर लेते हैं कि बी क्या है। यदि हम एक्स ऑन वाई रेखा की बात करते हैं, आपको अच्छे से पता है प्रतिगमन यानी REGRESSION की दो लाइंस होती है, पहली एक्स ऑन वाई, दूसरी वाई ऑन एक्स। नाउ इनका, इसका मीनिंग क्या होता है इसे मैं बता देती हूँ। जो चर पीछे की तरफ होता है वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है यानी स्वतंत्र चर है, और जो आगे की तरफ है वो डिपेंडेंट वेरिएबल है यानी आश्रित चर है। स्वतंत्र चर में परिवर्तन होने से आश्रित चर में परिवर्तन होगा। इंडिपेंडेंट वेरिएबल में कोई चेंजेस है तो उसके अकॉर्डिंग डिपेंडेंट वेरिएबल में चेंजेस होंगे। आपकी पढ़ाई के अकॉर्डिंग आपके रिजल्ट्स होंगे, रेनफॉल के अकॉर्डिंग प्रोडक्शंस होंगे। तो ये चीज़ें यहाँ पर मैटर करती है। तो एक्स ऑन वाई रेखा की सबसे पहले बात कर लेते हैं। एक्स ऑन वाई रेखा की बात करें तो एक्स है आश्रित, Y है स्वतंत्र यानी इंडिपेंडेंट, और इस कंडीशन में यदि बात की जाए तो B जो हमारा कहते हैं रिग्रेशन लाइन का जो ढलान है, जो स्लोप है, वो कहलाता है। देखिए किस तरह से यदि x में, यदि y में, y की रेखा में, क्योंकि y हमारा स्वतंत्र चर है, y में एक यूनिट का परिवर्तन होता है तो x में कितना परिवर्तन होगा। देखिएगा ये क्लियरली हमारी जो B है, ये जो हमारा पॉइंट्स जो मिल रहे हैं, ये हमारी जो ढलान है, जो लाइन है, ये B हमारी इस बात को इंडिकेट कर रही है कि यदि 10 से 20, 20 से 30 में जाता है तो हमारा यहाँ पर 5, 10, 15 के डेटा पर जाता है। तो ये सारा कंसेप्ट हमारा इस बी का है, यानी सिंपली इस स्लोप की बात की जा रही है। इसी तरह से वाई ऑन एक्स की बात करें स्टूडेंट्स, तो मान लीजिए मैं इस तरह से रिग्रेशन लाइन, क्योंकि हम जनरली मानते हैं कि इंक्रीमेंटल रिग्रेशन लाइन हमारी है, हम मानकर चलते हैं कि इंक्रीज हो रहा है हमारा रिग्रेशन का जो लीनियर इक्वेशन बन रहा है वो इंक्रीमेंटल वे पर है। उसी तरह से यदि मैं बात करूं, यहाँ पर y हमारा आश्रित चर, डिपेंडेंट वेरिएबल, ये हमारा ओरिजिन और ये हमारा x वैल्यू जो कि स्वतंत्र चर है। X में एक यूनिट का परिवर्तन हुआ तो y में कितना हुआ, इसी तरह से x में एक यूनिट के परिवर्तन से y में कितना परिवर्तन हो रहा है, ये चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो ये जो पॉइंट जो हम मैच कर रहे हैं ये रिग्रेशन लाइंस बता रहे हैं, रिग्रेशन लाइन को बना रहे हैं, और ये जो ढलान जो है, जो इंक्रीज हो रहा है रिग्रेशन लाइन, ये कहलाता है बी। यानी रिग्रेशन लाइन की ढलान हमारी बी है जो कि बताती है कि स्वतंत्र चर यानी इंडिपेंडेंट वेरिएबल में किसी तरह का कोई चेंजेस होता है तो डिपेंडेंट वेरिएबल में कितना चेंजेस होगा, ये चीज़ यहाँ पर बताई जाती है स्टूडेंट। तो बी क्या है हमारा रिग्रेशन लाइन की ढलान या रिग्रेशन लाइन में जो चेंजेस होते हैं। नाउ यदि हम एक्स और वाई के लिए बी कैलकुलेट कर रहे हैं स्टूडेंट, तो हम इसे कहेंगे बी एक्स वाई। देखिए बी के साथ एक्स और वाई को लिखना ये थोड़ा सा गलत होता है और यही स्टूडेंट्स प्रैक्टिस में रखते हैं। आप ध्यान दीजिए बी के सब स्क्रिप्ट में एक्स और वाई लिखिएगा, क्योंकि ये बी एक्स और वाई लाइन पर प्रतिगमन गुणांक या REGRESSION COEFFICIENT की बात कर रहा है। इसी तरह से यदि मैं वाई ऑन एक्स के लिए बात करूं तो यहाँ पर इसे इंडिकेट किया जाएगा बी वाई एक्स से। इसे आप बहुत ही इंपॉर्टेंट वे में ध्यान रखिएगा, बी एक्स वाई और बी वाई एक्स। नाउ अब बात करते हैं इनके कैलकुलेशन की, यानी कैलकुलेशन ऑफ REGRESSION COEFFICIENT। इस बी का यदि कैलकुलेशन किया जाएगा तो किस तरह से किया जाएगा, दोनों ही लाइंस के लिए अलग-अलग कैलकुलेशंस होंगे। तो देखते हैं इनके मेथड्स क्या हैं। तीन मेथड्स मैं आपके सामने रखूंगी। सबसे पहला मेथड, जब आर यानी सहसंबंध गुणांक, कोरिलेशन कोएफिशिएंट और स्टैंडर्ड डेविएशन प्रमाप विचलन दिए गए हों, या फिर डायरेक्ट मेथड से या फिर शॉर्टकट मेथड से। तो जल्दी ही इनके कैलकुलेशन की बात करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले जब आर और स्टैंडर्ड डिविएशन गिवन हो तो ऐसी कंडीशन में यदि बी एक्स वाई निकाल रहे हैं, remember this B X Y simply X on Y line के लिए हमें इसका कैलकुलेशन करना होगा। यदि आप नए हैं और इस VIDEO को आप देख रहे हैं तो मैं आपको फिर से रिकॉल करवा दूं, आप इससे पहले के मेरे REGRESSION के सिंपल CONCEPT के VIDEO और साथ ही REGRESSION EQUATION के VIDEO को जरूर देखेंगे, क्योंकि किस रेखा को एक्स ऑन वाई मानना है और किस रेखा को वाई ऑन एक्स मानना है, ये मैंने अपने पहले वाले VIDEO में बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया है। तो यदि आपकी रेखा है एक्स ऑन वाई यानी regression line x on Y है तो बी एक्स वाई का कैलकुलेशन कीजिए और सिंपली इसका फॉर्मूला है R multiplied by standard deviation of X, standard deviation of Y, ये आपको गिवन होंगे। इसी तरह से बी वाई एक्स की बात करें तो बी वाई एक्स का आर को मल्टीप्लाई किया जाएगा standard deviation Y divided by standard deviation of X से। बहुत सिंपल सा, रटने की जरूरत नहीं है। बट स्टूडेंट्स, मैं आपको यहाँ पर बता देना चाहती हूँ कि इस फॉर्मूले को तभी आप काम में ले जब आर और स्टैंडर्ड डिविएशन दिया गया हो। आर आपको सिंपली पता है, ये कोरिलेशन का कोफिशिएंट है, स्टैंडर्ड डिविएशन आपको पता है, एक्स और वाई दोनों के लिए अलग से गिवन होगा, गिवन सीरीज, गिवन डेटा के हिसाब से। कभी-कभी वी भी दे दिया जाता है। अब ये वी क्या है? वी विचरण है, वेरिएंस है, जिसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं कोरिलेशन एनालिसिस के VIDEO में। तो वी क्या होता है? यदि हम वी का अंडर रूट कर दें तो हमें स्टैंडर्ड डिविएशन मिलता है, या फिर हम वी की बात करें तो ये स्टैंडर्ड डिविएशन का स्क्वायर होता है। तो जनरली यदि आर और वी गिवन हो तो ऐसी कंडीशन में दिए हुए वी का अंडर रूट कर दें तो आपको स्टैंडर्ड डिविएशन मिल जाएगा और उसे आप फॉर्मूले में पुट करके इस फॉर्मूले से आप डायरेक्टली बी एक्स वाई और बी वाई एक्स की कैलकुलेशन कर सकते हैं। But have a little breath, यहाँ पर इतना आसान क्वेश्चन नहीं मिलता है, ये जनरली पार्ट ए यानी छोटे क्वेश्चंस के लिए आपको मिलेगा एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। आप बात करिए डायरेक्ट मेथड पर। आप रिकॉल कीजिए डायरेक्ट मेथड कब यूज में लिया जाता है? When x bar and y bar is complete number. Complete number से मेरा मतलब पूर्णांश में हो, पूर्ण हो, टूटा हुआ नहीं हो, फ्रैक्शन में नहीं हो, वहां पर डायरेक्ट मेथड यूज में लिया जाता है। तो स्टूडेंट्स, ऐसे डायरेक्ट मेथड जब हमारा एक्स बार और वाई बार जो कैलकुलेट होता है वो कंप्लीट नंबर में है, फ्रैक्शन में नहीं है, तो आप सिंपली बी एक्स वाई का कैलकुलेशन और बी वाई एक्स यानी REGRESSION COEFFICIENT का कैलकुलेशन डायरेक्ट मेथड से कीजिए, आसान रहेगा। किस तरह से ये कैलकुलेशन किया जाएगा स्टेप्स मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले आप एक्स बार और वाई बार को कैलकुलेट कर लीजिए। इनको कैलकुलेशन का फॉर्मूला आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, ये हमारा बेसिक स्टैटिस्टिक्स है। Now x बार और वाई बार जब कैलकुलेट हो गए हैं तो अब हमें कैलकुलेट करने होंगे डेविएशंस। Now deviations किस तरह से कैलकुलेट होंगे? यदि आप एक्स सीरीज के लिए डेविएशन कैलकुलेट कर रहे हैं तो d x is equal to x values को एक्स बार से मल्टी माइनस किया जाएगा, sorry x minus x bar, ये हमारा डेविएशन कैलकुलेट होगा। इसी तरह से डी वाई के लिए आप कैलकुलेट कर सकते हैं। वाई सीरीज के हर एक एक डेटा को लेते जाइए और वाई बार से माइनस करते जाइए। Now finally अब हमें क्या करना है स्टूडेंट्स, अब हमें ये जो डी एक्स कैलकुलेट हुए हैं हर एक डी एक्स को हर एक डी वाई से मल्टीप्लाई कर लीजिए और जो बनेगा वो होगा डी एक्स डी वाई, और साथ में इस डी एक्स डी वाई का समेशन भी कर देना है, टोटल कर देना है पूरी लाइन का जो हमने कैलकुलेट किया है। एक काम और कर लीजिए, क्योंकि हमारे पास एक्स और वाई सीरीज के लिए कैलकुलेशन की जा रही है तो वाई हमारा स्वतंत्र चर है, जो बाद में है वो इंडिपेंडेंट है, तो हमें यहाँ पर जो डी वाई कैलकुलेट हुआ है उसका स्क्वायर और कर लेना है, यानी डी वाई की जो हमारी सीरीज है उसका स्क्वायर और करते रहिए। फाइनली फॉर्मूला यूज कीजिए, B Y x is equal to sigma D x D Y divided by sigma D Y का स्क्वायर। डी एक्स डी वाई हमें यहाँ से मिला है और डी वाई का स्क्वायर हमने फाइनली कैलकुलेट किया और फाइनली वैल्यू हमने फॉर्मूले में पुट की है। रटने की जरूरत नहीं है, बहुत आसान फॉर्मूला है, sigma D x D Y divided by जो स्वतंत्र चर है जो पीछे की तरफ है वो नीचे के नीचे की तरफ आएगा, ध्यान दीजिएगा। नाउ इसी तरह से बी वाई एक्स की कैलकुलेशन कीजिए, स्टेप्स बिल्कुल सेम है। मैं यहाँ पर आपके लिए इसे लिख देती हूँ ताकि आपको इजी नोट्स अवेलेबल हो जाए। बस फर्क केवल इतना है स्टूडेंट्स, क्योंकि यहाँ पर x पीछे की तरफ है इसलिए हमें x series के लिए जो हमने dx calculate किया है उसका हमें स्क्वायर कैलकुलेट करना होगा। तो अब सिंपल फॉर्मूला आपका यहाँ पर बन गया। न्यूमरेटर के रूप में वही sigma d x d y को रखिए और क्योंकि x हमारा स्वतंत्र चर है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, तो सिग्मा डी एक्स का स्क्वायर यहाँ पर डिनोमिनेटर के रूप में रखा जाएगा। तो बहुत सिंपल सा फॉर्मूला मैंने आपको यहाँ पर दिया है इस डायरेक्ट मेथड से, जबकि आपका एक्स बार और वाई बार कंप्लीट नंबर में हो तो आप ये एक सिंपल फॉर्मूले से भी REGRESSION COEFFICIENTS का कैलकुलेशन कर सकते हैं। नाउ अब बात करते हैं स्टूडेंट्स इनडायरेक्ट मेथड यानी शॉर्टकट मेथड की।
और शॉर्टकट मेथड में जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, केवल नाम का शॉर्टकट है, हमें यहाँ पर थोड़ा लॉन्ग कट फॉर्मूले के साथ काम करना होता है, लेकिन शॉर्टकट मेथड का यूज तब हम करेंगे स्टूडेंट्स जबकि हमारा एक्स बार और वाई बार कंप्लीट नंबर नहीं हो। ऐसी कंडीशन में जब हमारा एक्स बार और वाई बार कंप्लीट नंबर में ना हो, फ्रैक्शन में आता हो, वहां पर शॉर्टकट मेथड से हमारी कैलकुलेशन इजी हो जाती है। जल्दी से हम स्टेप्स देखते हैं क्या क्या कैलकुलेट करना होगा। सबसे पहले ए डिटरमाइन करिए, यानी ए हम अच्छे से जानते हैं, ये एक अज्यूम मीन है जो कि कोई भी नंबर हो सकता है। नाउ ए डिटरमाइन करने के बाद I suggest कि आपकी जो सीरीज अवेलेबल हो उस सीरीज में से एक्स की सीरीज में से कोई एक नंबर छांट लीजिए ए के, ए के लिए, और वाई की सीरीज में से ए छांटने के लिए उससे रिलेटेड उसमें दिया हुआ कोई नंबर आप छांट लीजिए। नाउ ए डिटरमाइन कर लिया, उसके बाद वही आपको डी एक्स कैलकुलेट करना है, और ये डी एक्स कैसे कैलकुलेट होगा, एक्स माइनस ए से। इसी तरह से डी वाई कैलकुलेट करें, ये डी वाई कैलकुलेट से कैलकुलेट होगा वाई माइनस ए से। सिंपली अब नाउ आपको करना क्या है, इस डी एक्स और डी वाई का मल्टीप्लाई कर दीजिए और इस तरह से बनेगा डी एक्स डी वाई। और जब डी एक्स डी वाई हमें मिल जाए तो इसका समेशन करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए। नाउ इतना काम यदि हमारे पास हो गया है तो अब हमें सिग्मा डी एक्स निकालना है, यानी जो डी एक्स की जो टोटल है, डी एक्स की जो कॉलम है उसका आप टोटल कर लीजिए। उसके बाद डी वाई का जो कॉलम है उसका भी टोटल कर लीजिए। फाइनली जो हमें स्क्वायर चाहिए, क्योंकि यदि हम एक्स और वाई की कैलकुलेशन कर रहे हैं तो वाई के लिए हमें काम करना होगा, तो अब जो आपने डी वाई निकाला है उसका स्क्वायर जरूर कर दीजिए। तो फाइनली अब स्क्वायर करके इसको सिग्मा डी वाई स्क्वायर कर दीजिए। तो अब हमारे पास सारी वैल्यूज कैलकुलेट हो गई हैं। फाइनली फॉर्मूले पर चलते हैं और फॉर्मूला हमारा क्या कहता है देखिएगा, B X Y is equal to N multiplied by N, यानी नंबर ऑफ आइटम्स कितनी सीरीज में अवेलेबल हैं उन नंबर ऑफ आइटम्स की बात करेंगे, N multiplied by sigma D X D Y जो कि हमने यहां पर कैलकुलेट किया है, minus sigma D X multiplied by sigma D Y. देखिए ये सिग्मा डी एक्स और ये सिग्मा डी वाई, देखिए ये चीज अलग है और ये चीज अलग है। Sigma D X D Y हमें कहाँ से मिला है, जो डी एक्स एक एक डी एक्स निकाला है और एक एक डी वाई जो हमें कैलकुलेट किया है उसका मल्टीप्लीकेशन है, और ये हमने जो टोटल डी एक्स का जो सीरीज है, कॉलम है, उसका टोटल कर दिया है। ये भी डी वाई की जो सीरीज है उसका टोटल कर दिया है। तो डी एक्स डी वाई को आपस में मल्टीप्लाई कर लिया, यहाँ सिग्मा डी एक्स डी वाई लिखा, ये हमारा न्यूमरेटर हुआ, और डिनोमिनेटर के रूप में N multiply by sigma D Y का स्क्वायर minus sigma D Y का होल स्क्वायर। ये कंप्लीट फार्मूला हुआ। एज I said shortcut नाम है केवल, फार्मूला बहुत बड़ा। इसी तरह से हम वाई ऑन एक्स के लिए भी काम करेंगे। ये कैलकुलेशन हमने कर दिया है, स्टेप्स आपको बता दिया है, लेकिन फ़र्क केवल इतना है यहाँ पर कि हमें क्योंकि वाई ऑन एक्स की बात कर रहे हैं तो यहाँ जो स्क्वायर करना है वो डी एक्स का करना है, सिग्मा डी एक्स स्क्वायर निकल जाएगा। और इसी तरह से फॉर्मूला हम देख लेते हैं बी वाई एक्स का N multiply by sigma D X D Y minus sigma D X multiplied by sigma D Y divided by N multiply by sigma D X square minus sigma D X का होल स्क्वायर। याद कर लीजिएगा इस फॉर्मूले को, समझ लीजिएगा। नाउ अब जो इम्पोर्टेंट बात मैं आपसे करने वाली हूँ वो है properties of regression coefficient. Dear students, most most important question जो कि आपको न्यूमेरिकल सेंस भी डेवलप करेगा और कई बारी एग्जामिनेशन में भी पूछे जाते हैं इनसे रिलेटेड छोटे-छोटे क्वेश्चंस। तो देखिए क्या प्रॉपर्टीज हैं ये जो REGRESSION COEFFICIENTS हमने कैलकुलेट किए हैं by direct method, by shortcut method, if standard deviation and R यानी कोरिलेशन कोफिशिएंट इज गिवन तो किस तरह से काम किया जाएगा। लेकिन कुछ बातें हैं जो इम्पॉर्टेंट है जिसे आपको भी ध्यान में रखना होगा, और वो बातें कुछ इस तरह से, हम सिंपली इन कोफिशिएंट्स की सहायता से आर का कैलकुलेशन कर सकते हैं। कई बार छोटे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आपको बी एक्स वाई गिवन है और बी वाई एक्स गिवन है, आप इनसे आर का कैलकुलेशन कीजिए। आर यानी रिग्रेशन, आर यानी कोरिलेशन कोफिशिएंट। तो करना क्या है, केवल इनको मल्टीप्लाई करके उन्हें अंडर रूट कर दीजिए। देखिए एक्चुअली होता क्या है, यहाँ के फॉर्मूले को मैं आपको बता दूं कि हम बी एक्स वाई का फॉर्मूला क्या लिखते हैं, R divided by standard deviation of X और standard deviation of Y multiplied by, यदि हम बात करें R multiplied by standard deviation of Y divided by standard deviation of X, इनका मैं अंडर रूट कर देती हूँ। तो देखिए आर किस तरह से निकलता है, एक्स से एक्स गया, वाई से वाई गया, बचा दो आर। तो दो आर का यदि मैं अंडर रूट कर दूं, आर इंटू आर का अंडर रूट कर दूं, तो हमारे पास फाइनली जो निकलने वाला है स्टूडेंट्स वो आर ही निकलने वाला है। तो ये एक सिंपल सा कंसेप्ट हुआ कि बी एक्स वाई और बी वाई एक्स को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइनली are ही निकलेगा। कुछ ये प्रोसीजर रहता है, आप फॉर्मूला याद कर लीजिए। नाउ अगली प्रॉपर्टी ये है कि यदि बी एक्स वाई पॉजिटिव है तो बी वाई एक्स भी पॉजिटिव होगा और जो आर होगा वो भी पॉजिटिव ही होगा। यदि ये नेगेटिव है तो ये भी नेगेटिव होगा, ये भी नेगेटिव होगा, यानी तीनों के साइन सेम होने चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि एक प्लस में हो जाए और एक माइनस में हो जाए। आप डायरेक्टली समझ जाइए, यदि ऐसा कुछ होता है आपके कैलकुलेशन में तो आप समझ जाइए कि आपकी कैलकुलेशन गलत है। नाउ तीसरी प्रॉपर्टी कुछ इस तरह की है बी एक्स वाई और बी वाई एक्स को आपस में मल्टीप्लाई किया जाए तो ये एक के बराबर या एक से कम ही होना चाहिए, क्योंकि आप अच्छे से जान रहे हैं यहाँ पर हम अंडर रूट करते ही आर कैलकुलेट कर रहे हैं और आर के बारे में आप अच्छे से जानते हैं कि इसकी वैल्यू एक प्लस माइनस वन के बीच में ही होती है। यदि इनका मल्टीप्लिकेशन एक से ज़्यादा आता है तो इसका अंडर रूट भी एक से ज़्यादा आएगा। तो इसलिए ये बात आप ध्यान रखिए कि यदि दोनों ही कोफिशिएंट्स को आपस में मल्टीप्लाई कर लिया जाए तो इनकी वैल्यू एक या एक से कम ही निकलनी चाहिए। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज मैंने आपको बताई है जो कि आपको याद रहनी चाहिए। आगे चलते हैं स्टूडेंट्स, और जो कि आज का हमारा लास्ट टॉपिक, I know थोड़ा लंबा हो रहा है, बट आगे हम अगले वीडियो में प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स के साथ आपके साथ जुड़ेंगे तो आपको और भी ज़्यादा क्लियर होगा। बट थ्योरेटिकल कंसेप्ट में लास्ट टॉपिक की बात करते हैं, कैलकुलेशन और REGRESSION EQUATION। क्योंकि मैंने आपको बताया था कि हम कोरिलेशन कोफिशिएंट्स की बात करते हैं तो कोरिलेशन कोफिशिएंट्स हम इन कोफिशिएंट्स की हेल्प से REGRESSION EQUATION तक पहुँचते हैं। अब ये REGRESSION EQUATION क्या है आपको पता होना चाहिए। यदि हम एक्स और वाई के लिए बात करें तो regression equation x is equal to a plus b y होती है, और यदि वाई ऑन एक्स की बात करें तो y is equal to a plus b x होता है। नाउ किस तरह से हम यहाँ पर पहुंचेंगे, x माइनस एक्स बार ध्यान रखना होगा, ये फॉर्मूला मैं आपको दे रही हूँ। एक्स ऑन वाई के लिए REGRESSION EQUATION कैलकुलेट करना है तो x minus x bar is equal to b x y जो अभी हमने कैलकुलेट किया है multiplied by y minus y bar. इसी तरह से वाई ऑन एक्स की बात करें तो y माइनस वाई बार, क्योंकि y हमारे पास पहले है तो इसे डाल दीजिए, is equal to b y x जो अभी आपने कैलकुलेट किया ही है, और x माइनस एक्स बार से इसे मल्टीप्लाई करना होगा। कंफ्यूज मत होइए, एक एग्जाम्पल मैंने आपको इसीलिए यहाँ पर और दे दिया है। मान लीजिए हमारे पास x बार की वैल्यू है 29, y बार की वैल्यू है 19, इसे इस फॉर्मूले में पुट किया तो देखिए किस तरह से हम यहाँ पर सिंपली इस इक्वेशन तक पहुँच रहे हैं, x is equal to a plus b y. ये हमारा a हो गया है और 1.5 हमारा b हो गया है, जो कि हम यहाँ पर भी डाल रहे हैं बी एक्स वाई जो हमने आपको बताया था। इसी तरह से यदि हम बात करें y on x रेखा के लिए तो एक इस एग्जाम्पल में मैंने आपको बताया है y बार मेरे पास 19 है, x बार मेरे पास 29 है। सिंपली ये जो फॉर्मूला मैंने दिया है उसमें वैल्यू पुट की है, हमने कैलकुलेट किया है 0.79, ये हमारा बी वाई एक्स है। और फाइनली कैलकुलेशन के बाद हम इसी लेवल पर पहुँच गए हैं कि y is equal to a plus b x. ये हमारा a हो गया जो कि माइनस में है, प्लस b हमारा 0.79 जो हम यहाँ कैलकुलेट कर चुके हैं, और फाइनली x इस तरह से जो बनेगा हमारा स्टूडेंट्स, ये हमारा प्रिडिक्शन में काम आएगा। यदि हमें x की वैल्यू पता है तो हम y को कैलकुलेट कर पाएँगे, और यदि हम y की वैल्यू पता है तो हम x को प्रिडिक्ट कर पाएँगे, कैलकुलेट कर पाएँगे। तो स्टूडेंट्स यदि आज के लिए इतना ही। यदि आपको मेरा VIDEO समझ में आ रहा है, पसंद आ रहा है, तो आप अपने फ्रेंड्स और अपने स्टूडेंट्स साथ में कलीग्स के साथ ज़रूर से शेयर्स करें। इस VIDEO को ज़रूर से लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। So thank you so much guys.